प्रत्येक मनुष्य अपने जीवन में किसी न किसी प्रकार का अध्ययन करता है तो उस अध्ययन का, विद्या का यथार्थ उद्देश्य क्या होना चाहिए, इसके बारे में स्वामी Ramkrishna paramhans जी के विचार सुनते हैं, प्रवचन प्रारंभ करते हैं। शास्त्र ग्रंथ ईश्वर के निकट पहुंचाने का बस मार्ग बताता है। एक बार मार्ग उपाय जान लेने पर फिर शास्त्र ग्रंथों की जरूरत नहीं पड़ती। तब तो ईश्वर लाभ के लिए स्वयं ही साधना करनी पड़ती है। किसी आदमी को गांव से चिट्ठी मिली, उसमें रिश्तेदारों के यहां कुछ चीजें सौगात भेजने की बात लिखी थी। चीजें मंगवाते समय उसने फिर एक बार उस चिट्ठी को देखना चाहा ताकि उसमें लिखा सभी सामान ठीक ठीक मंगाया जा सके, परंतु वह चिट्ठी नहीं दिखाई दी। तब उसने बहुत ही व्यग्र होकर चिट्ठी को खोजना शुरू किया। बहुत से लोगों ने मिलकर काफी देर तक ढूंढने के बाद अंत में वह चिट्ठी मिल गई। तब उस व्यक्ति को बड़ा आनंद हुआ और उसने बड़ी उत्सुकता के साथ हाथ में चिट्ठी लेकर पढ़ना शुरू किया। उसमें लिखा था, पांच सेर मिठाई, सौ संतरे, आठ धोतियां और बहुत सारा सामान भेजना है। यह जान लेने के बाद फिर चिट्ठी की जरूरत नहीं रही। चिट्ठी छोड़कर वह उन चीजों का प्रबंध करने चल दिया। चिट्ठी की जरूरत कब तक है? जब तक उसमें लिखी वस्तुओं के विषय में न जान लिया जाए। एक बार वह जान लेने के बाद अगला काम है वह सब प्राप्त करने की चेष्टा करना। इसी तरह शास्त्रों में केवल ईश्वर के पास पहुंचने का मार्ग भर बतलाया गया है, उनकी प्राप्ति के उपाय भर पाए जाते हैं। वह सब जान लेने के बाद लक्ष्य प्राप्ति के लिए तदनुसार काम शुरू कर देना चाहिए, तभी वास्तविक लाभ होगा। जिसके द्वारा ईश्वर प्राप्ति हो वही तो पराविद्या है। दर्शन, न्याय, व्याकरण आदि सारे शास्त्र केवल भार रूप हैं। वे चित्त में भ्रम ही पैदा करते हैं। ग्रंथ मानो ग्रंथि ही है। यदि वे ईश्वर का ज्ञान करा दें तभी उनसे लाभ है। कई लोग सोचते हैं कि पुस्तक नहीं पढ़ने से ईश्वर विषयक ज्ञान नहीं होता, विद्या नहीं मिलती। परंतु पढ़ने से सुनना अच्छा है और सुनने से भी अच्छा है देखना, स्वयं पढ़ने की बजाय आचार्य के मुख से सत्य का श्रवण करने पर धारणा अधिक गहरी होती है, परंतु प्रत्यक्ष दर्शन का प्रभाव सबसे अधिक होता है। काशी के बारे में पढ़ने की बजाय जो काशी जाकर आया है, उसके मुख से सुनना ज़्यादा अच्छा है। किंतु सबसे अच्छा तो यही है कि स्वयं अपनी आँखों से काशी के दर्शन कर लिए जाएँ। दो प्रकार के लोग आत्मज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। एक तो जो विद्या के बोझ से नहीं लदे हैं, जिनका मन दूसरों से उधार लिए हुए विचारों से नहीं भरा है, और दूसरे वे जिन्होंने सारा शास्त्र, विज्ञान आदि पढ़ने के बाद यही जाना है कि हम कुछ भी नहीं जानते। लोग अपनी विद्या का घमंड करते और भ्रम, अंधविश्वास आदि की निंदा करते हैं, परंतु जो सच्चा भक्त होता है उसकी सहायता करने के लिए प्रेममय प्रभु सदैव तत्पर रहते हैं। अगर कुछ समय के लिए वह गलत राह पर भी चलता रहे तो भी उससे कुछ बिगड़ता नहीं। उसके हृदय की स्पृहा को प्रभु जानते हैं और अंत में पूर्ण कर देते हैं। दो मित्र किसी आम के बगीचे में घूमने गए। उनमें से एक जिसकी सांसारिक बुद्धि प्रबल थी, बगीचे में पहुँचते ही वहाँ कितने आम के पेड़ हैं, किस पेड़ पर कितने आम लगे हैं, सारे बगीचे की कीमत कितनी है, इस प्रकार की बातों का हिसाब करने लगा। दूसरे ने जाकर आम के बगीचे के मालिक के साथ मित्रता कर ली और एक पेड़ के नीचे बैठकर बड़े मज़े से आम तोड़ तोड़ कर खाने लगा। अब बताओ, इन दोनों में से कौन बुद्धिमान है? आम खाओ, उससे पेट भरेगा। पेड़ पत्तों को गिनने और हिसाब किताब करने से क्या लाभ है? जो ज्ञानाभिमानी होते हैं, वे निरर्थक तर्क युक्ति द्वारा सृष्टि की कारण मीमांसा आदि में ही व्यस्त रहते हैं। परंतु यथार्थ बुद्धिमान भक्तजन सृष्टिकर्ता परमेश्वर की कृपा प्राप्त कर संसार में परम आनंद का उपभोग करते हैं। यदि किसी में ज्ञान स्वरूपिणी वाग देवी की ज्ञान की एक किरण भी आ जाए तो उसके सामने बड़े से बड़ा पंडित भी ज़मीन पर रेंगने लगता है केचुए की तरह।
गीता शब्द का लगातार उच्चारण करने से गी, ता, गीता गी, तागी अर्थात त्यागी त्यागी निकलने लगता है। अर्थात गीता यही कहती है कि हे जीव, सर्वस्व का त्याग कर ईश्वर के पद चिन्हों में चित्त लगाओ। दक्षिण भारत में तीर्थ यात्रा करते समय एक स्थान पर चैतन्य देव ने देखा कि एक पंडित गीता पाठ कर रहा है और पास ही एक भक्त उसे सुनते हुए आंसुओं की धार बहा रहा है। वास्तव में वह भक्त बिल्कुल निरक्षर था, पढ़ा लिखा नहीं था, परंतु गीता का कुछ भी समझ नहीं पा रहा था। बाद में चैतन्य देव ने उससे रोने का कारण पूछा। उसने उत्तर दिया, महाराज, यह सच है कि मैं गीता का एक अक्षर भी नहीं समझता। पर जब गीता का पाठ चल रहा था तो उस समय मुझे केवल यही दिखाई दे रहा था कि कुरुक्षेत्र के मैदान में रथ पर अर्जुन के सामने भगवान श्री कृष्ण की मनोहर मूर्ति विराजमान है और वे गीता का उपदेश दे रहे हैं। यह दृश्य देखकर मेरी आँखों से प्रेम और आनंद के आँसू रोके नहीं रुके। इस निरक्षर व्यक्ति को सर्वोच्च ज्ञान प्राप्त हुआ था, ईश्वर का दर्शन लाभ हुआ था, क्योंकि उसके हृदय में ईश्वर के प्रति प्रेम था। मधुमक्खी जब तक गुनगुन करती हुई फूल के चारों ओर मंडराती रहती है, तब तक यह समझना चाहिए कि उसे फूल का मधु नहीं मिला है। अगर एक बार उसे मधु मिल जाए तो फिर उसका गुनगुनाना रुक जाता है और वह शांत होकर फूल पर बैठकर मधुपान करने लगती है। इसी तरह मनुष्य जब तक धर्म के सिद्धांतों को लेकर तर्क वितर्क करता रहता है, तब तक यही समझना चाहिए कि उसे धर्मामृत का स्वाद नहीं मिला है। एक बार यदि वह उस अमृत का स्वाद चख ले तो फिर वह शांत हो जाता है। जो थोड़ी अंग्रेज़ी सीखने लगता है, वह अपना ज्ञान दिखाने के लिए अपनी भाषा में बोलते समय भी बात बात पर अंग्रेज़ी शब्दों का प्रयोग करता है। परंतु जो अच्छी तरह अंग्रेज़ी जानता है, वह अपनी भाषा में बातचीत करते समय अंग्रेज़ी शब्द कभी नहीं लाता। यही बात धर्म जगत में भी लागू होती है।
बाजार में पहुँचने के पहले दूर से सिर्फ हो हो की आवाज सुनाई देती है। स्पष्ट रूप से कुछ भी समझ में नहीं आता, परंतु बाजार के भीतर प्रवेश करने के बाद पहले जैसा शोर नहीं सुनाई पड़ता। तब तो स्पष्ट सुनाई और दिखाई देता है कि लोग सौदा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सामान लो, पैसे दो इत्यादि। इसी भांति जब तक मनुष्य ईश्वर से दूर होता है, तब तक वह व्यर्थ की चर्चा और निरर्थक तर्क वितर्क के कोलाहल में उलझा रहता है। परंतु एक बार जब वह धर्म जगत में प्रविष्ट होकर ईश्वर तक पहुँच जाता है, तब उसकी सारी तर्क युक्ति और चर्चाएँ बंद हो जाती हैं और उसे ईश्वर के स्वरूप का स्पष्ट रूप से ज्ञान हो जाता है। गर्म घी में कच्ची पूड़ी छोड़ने पर कल कल की आवाज होती है, पर पूड़ी जैसे ही पकती जाती है वैसे ही आवाज कम होती जाती है और जब वह पूरी तरह पक जाती है तो आवाज बिल्कुल ही बंद हो जाती है। इसी तरह थोड़ा सा ज्ञान मिलने पर मनुष्य खूब व्याख्यान देने और प्रचार करने लगता है, किंतु पूर्ण ज्ञान प्राप्त हो जाने पर सारा बाह्य आडंबर समाप्त हो जाता है। व्यर्थ में तर्क मत करो। तर्क करके तुम किसी को उसकी भूल नहीं समझा सकते। जब सर्वशक्तिमान परमेश्वर की कृपा होती है, तभी मनुष्य अपनी गलतियों को समझ पाता है।